दोस्तों आज से लेकर आया हूँ modern history का, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हर एग्जाम के लिए, जहाँ से क्वेश्चन लगभग 20-25 पूछे जाते हैं। तो उससे हम लोग प्रीवियस ईयर का जितना क्वेश्चन आया हुआ हर एग्जाम में उसको हम लोग टॉपिक वाइज देखेंगे हर वीडियो में। तो आज का जो टॉपिक हम लोग का रहने वाला है भारत में शिक्षा का विकास, तो इससे संबंधित हम लोग चलिए वीडियो देखते हैं और इससे संबंधित जितने mcq आया हुआ है प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन सभी इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों पहला क्वेश्चन है, ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम में पहली बार भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए खर्च करने का प्रावधान किया गया था? तो पहली बार शिक्षा पर एक लाख रुपए खर्च करने का प्रावधान किस अधिनियम के तहत किया गया था? तो ये किया गया था चार्टर अधिनियम 1813 के तहत। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बीपीएससी का एग्जाम में भी पूछा गया क्वेश्चन, यूपीपीएससी का एग्जाम में पूछा गया, मेंस में है। अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर टू है, हंटर कमीशन की रिपोर्ट में विशेष जोर दिया गया था। तो हंटर कमीशन की रिपोर्ट में विशेष जोर किस पर दिया गया था? तो विशेष जोर था ये प्राथमिक शिक्षा पर दिया गया था, याद रखिएगा। हंटर कमीशन का किससे रिलेशन है? तो प्राथमिक शिक्षा पर है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैंडलर विश्वविद्यालय आयोग कब नियुक्त किया था? तो शिक्षा में सुधार के लिए ब्रिटिश सरकार ने सैंडलर विश्वविद्यालय आयोग नियुक्त किया था 1917 में। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा थर्ड का, और ये बीपीएससी में भी क्वेश्चन पूछा गया है। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर है, किसके शासनकाल में भारत में अंग्रेजी शिक्षा आरंभ की गई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो ये लॉर्ड विलियम बेंटिक के काल में अंग्रेजी शिक्षा जो है ये आरंभ किया गया था, याद रखिएगा। लॉर्ड विलियम बेंटिक के काल में अंग्रेजी शिक्षा का आरंभ हुआ था। और दोस्तों ये सारे क्वेश्चन हर एग्जाम में आया हुआ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पांचवा क्या है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित कॉलेजों में सर्वप्रथम किसकी स्थापना हुई थी? इंपॉर्टेंट है, तो इसमें से बताना है सर्वप्रथम किसकी स्थापना हुई थी। तो ये हिंदू कॉलेज का हुआ था जो कि कलकत्ता में है, और ये 1817 में हुआ था, और इसे राजा राम मोहन राय ने बनाया था, याद रखिएगा, राजा राम मोहन राय। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा, Hindu college Calcutta, Raja Ram Mohan Roy, option number A. और इसका जो स्थापना हुआ था वो 1817 में हुआ था। अब क्वेश्चन नंबर देखिए छः क्या है। क्वेश्चन नंबर छः, भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा था? तो भारत का पहला जो समाचार पत्र था वो है बंगाल गजट, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसका। क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारत में सर्वप्रथम किसने प्रेस सेंसरशिप लागू किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो प्रेस सेंसरशिप प्रथम भारत में किसने लागू किया था? तो ये लागू किया था दोस्तों लॉर्ड लिटन ने, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ये भी बीपीएससी का क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन नंबर देखते हैं नाइन क्या है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना किसने की थी? तो अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना की थी दोस्तों शिशिर कुमार घोष ने, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। और ये भी बीपीएससी का क्वेश्चन है। ये जितने क्वेश्चन है सभी आ चुके हैं बीपीएससी में, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारा।
क्वेश्चन नंबर टेन है, भारतीयों द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र कौन था? तो भारतीयों द्वारा प्रथम अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित जो समाचार पत्र था उसका नाम था हिंदू पैट्रियट। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, हिंदू पैट्रियट था भारतीयों द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक तिलक ने लिखी थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये लिखा था, याद रखिएगा, गीता रहस्य, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। गीता रहस्य ने तिलक, जो गीता रहस्य है वो बाल गंगाधर तिलक ने लिखा था, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इलेवन का। और ये भी बीपीएससी में आया हुआ सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, निम्नलिखित में से कौन poverty and un British rule in India के लेखक है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो poverty and un un British rule in India के लेखक हैं ये हैं दादा भाई नौरोजी, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, दादा भाई नौरोजी इसके लेखक है। Poverty and un British rule in India के लेखक दादा भाई नौरोजी हैं। अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? तो इसमें से बताना है कौन सा सही है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि राम मनोहर लोहिया, और इनकी जो पुस्तक है the guilty man of India's partition, ये सही है। बाकी जो तीनों है तीनों है ये क्वेश्चन गलत है, याद रखिएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा थर्टीन का। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, गीतांजलि का अंग्रेजी संस्करण प्रकाशित हुआ था। तो गीतांजलि का अंग्रेजी संस्करण कब प्रकाशित हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये 1912 में हुआ था, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा फोर्टीन का। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए क्या है, प्रसिद्ध पुस्तक फाउंडेशन ऑफ इंडिया कल्चर के लेखक कौन थे? तो प्रसिद्ध पुस्तक है फाउंडेशन ऑफ इंडिया कल्चर के जो लेखक थे उनका नाम है दोस्तों श्री अरबिंदो थे, याद रखिएगा श्री अरबिंदो इसके लेखक थे। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा फिफ्टीन का। देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सूची वन को सूची दो के साथ मिलान करना है। तो इसका पहला हो जाएगा बंकिम चंद्र द्वारा जो लिखा गया पुस्तक है वो कौन सा है? तो ये देवी चौधरानी है, याद रखिएगा देवी चौधरानी। दीनबंधु मित्र किससे रिलेशन है? तो ये नील दर्पण है इनका द्वारा लिखी गई पुस्तक। और प्रेमचंद्र का जो रचना है वो है शतरंज के खिलाड़ी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ए का टू, बी का थ्री और जो सी है उसका वन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अब क्वेश्चन नंबर देखते हैं सेवनटीन क्या है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, निम्नलिखित कारागारों में से किस एक में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया लिखी थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पूछ रहा है कि जो बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है डिस्कवरी ऑफ इंडिया, इसको पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहाँ पर लिखा था? तो ये लिखा था दोस्तों, याद रखिएगा, अहमदाबाद नगर फोर्ट जेल में, और यहीं पर बैठकर ये पुस्तक इन्होंने लिखा था। और यह बहुत सारे एग्जाम में रिपीट हुए, देख लीजिए यहाँ पर। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन नंबर देखते हैं अठारह क्या है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, रीड रिडल्स इन हिंदुज्म के लेखक कौन है? तो रिडल्स इन हिंदुज्म के लेखक हैं और दोस्तों ये भीमराव अंबेडकर है, याद रखिएगा भीमराव अंबेडकर इसके लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं क्या है।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, सूची वन को सूची दो के साथ मिलान करना है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि जो ए है उसका हो जाएगा टू, यानी लेडी कैथरीन मेयो ये मदर इंडिया कहलाती थी, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद बी है लारी कासिंग एंड डोमिनिक लिपियर, ये इनका हो जाएगा फ्रीडम एंड मिडनाइट। और तीसरा है रा, राम मनोहर लोहिया, तो इनका हो जाएगा guilty man of India partition, इसके लेखक हैं। चौथा है जवाहरलाल नेहरू, तो इसके लेखक कौन है, तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया ये लिखे थे, और इन ये जो लेखक थे जवाहरलाल नेहरू, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ए का टू, बी का फर्स्ट, सी का फोर और डी का थर्ड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है दोस्तों, उदंत मार्तंड के संस्थापक कौन थे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो उदंत मार्तंड के संस्थापक थे Jugal Kishore, option number A सही हो जाएगा। जुगल किशोर जो है ये उदंत मार्तंड का जो है ये संस्थापक थे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस कहता है कि वुड डिस्पैच के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य बताना है। तो इसका जो सही आंसर है देखिए क्या है। पहला बोल रहा है कि सहायता अनुदान व्यवस्था यानी कि ग्रांट्स इन एंड शुरू की गई थी, तो ये सही है। दूसरा बोल रहा है विश्वविद्यालय की स्थापना की सिफारिश, तो इसके तहत ही किया गया था, ये भी सही है। तीसरा बोल रहा है कि शिक्षा के सभी स्तरों पर शिक्षण माध्यम के रूप में अंग्रेजी की सिफारिश की गई, ये गलत हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ट्वेंटी वन का, ठीक है। तो दोस्तों आज हम लोग ने देखा भारत में शिक्षा का विकास के सारे प्रीवियस ईयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस वीडियो में कराया गया था, कराया गया है। अगला जो वीडियो रहेगा वो कोई और टॉपिक का रहेगा, तो उसको जल्द लाऊंगा। तो मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।